G20 के मुख्य कार रहे G20 के, आखिर हम G20 को इतना importance क्यों दे रहे हैं? दुनिया भर की रज़रे जो है, वो G20 पर ही क्यों अटकी हुई है? ये G20 आखिर होता क्या है? ये कैसे काम करता है? इसके बारे में हम पढ़ेंगे तो G20 के जो मुख्य कार रहे हैं वे अंतरास्टिय इस्तर पर आर्थिक नियंतरण रखना, आर्थिक सहयोग प्रदान करना ये इसके कुछ मुख्याय कार रहे हैं इसके अलावा भी कुछ बेसिक पॉइंट्स है जिस पर G20 जो है वो विचार विमर्ष करता है वे बेसिक पॉइंट्स है जैसे की आतंगवाद हो गया, जलवाईय हो गया, स्वास्ते हो गया या मानव तसकरी हो गई इन सम मुद्दों पर भी G20 बहुत G20 बैट कर अपनी वारता विमाश करता है भारत के लिए G20 इतना एहम क्यों है, क्यों दुनिया के नजरे अब भारत पर ही ठीकी है G20 ये एक ऐसी पावर ग्रूपिंग है जिसमें जो देश के, जो दुनिया भर के देशों के एडवांस एकोनोमिकल होते है जिसमें से जैसे कि रश्या और अमेरिका जैसे एडवांस एकोनोमिकल शामिल है, ये सम्मेलन सालाना इसतर पर कंड़क्ट कराई जाती है हर साल ये जो सम्मेलन है वो अलग-अलग देशों में कराई जाती है तो इस बार कि जो ये सम्मेलन है जो इसकी अधिक्षता है वे भारत में होगी और सम्मेलन भारत में होगी और इसकी अधिक्षता भारत समालेगा भारत के लिए इतना एहम क्यों है G20? यह भारत के लिए इतना एहम इसलिए है क्योंकि भारत के पास एक बहुत बड़ा मौका आया है अपनी ताकत को दुनिया वालों के सामने प्रिजेंट करने का, अपने कल्चर को दुनिया वालों के सामने प्रिजेंट करने का, यह भारत क यहाई प्रतिशत जनसंख्या को होल्ड करता है इसमें 200 प्लस मेटिंग कंड़क्ट कराई जाएगी